ये रांची सिटी है, जहां परंपराएं गहरी हैं और त्योहार आसमान को रंगते हैं। वहां एक ऐसी प्रतियोगिता है जो समुदायों को एक साथ लाती है। इस शुभ Janmashtami दिवस पर dahi handi प्रदर्शन में आपका स्वागत है। रांची में हर साल Janmashtami उत्सव सेलिब्रेट किया जाता है। इस दौरान कई dahi handi प्रतियोगिताएं होती हैं, जहां युवाओं की टोली का उत्साह देखते ही बनता है। इस बीच पिछले कुछ सालों में dahi handi प्रतियोगिता के दौरान लड़कियों की भागीदारी भी देखने को मिल रही है। इसमें लड़कियों की सशक्त भागीदारी इस तरह के समारोह में अपनी ताकत, एकता और दृढ़ संकल्प का प्रदर्शन करती हैं, जो dahi handi प्रतियोगिता को और भी सशक्त और आनंदित करता है। अब रांची में होने वाले dahi handi प्रतियोगिता में एक और नया ट्विस्ट देखने को मिलने वाला है। दरअसल इस Janmashtami गांव की गोरियां शहर की छोरियों को कड़ी चुनौती देने की तैयारी में जुटी हैं। dahi handi प्रतियोगिता के लिए गांव की गोरियों की तैयारी को करीब से जानने के लिए हम पहुंचे रांची से पैंतीस किलोमीटर दूर मांडर के एक गांव में। यहां लड़कियां dahi handi प्रतियोगिता के लिए तैयारी कर रही हैं। वे कई हफ्तों से अथक प्रशिक्षण ले रही हैं, अपनी संरचनाओं का अभ्यास कर रही हैं और प्रत्येक स्ट्रोक भक्ति और दृढ़ संकल्प के साथ गूंज रहा है।
मेरा नाम लक्ष्मी कुमारी है और जब हम लोग यहाँ प्रैक्टिस करने आते हैं तो हम लोग को गांव घर के लड़के लोग देख के हम लोग को हंसते हैं कि लोग नहीं कर पाएगी बोल के, लेकिन हम लोग जुनून रखते हैं अपना, हम लोग कर पाएंगे और हम लोग करके ही दिखाएंगे।
नमस्ते, मैं हूँ संध्या कुजूर और हम लोग छोटा सा गांव में है और खेती बाड़ी कर, कर, करते हैं और हम लोग अब रांची जा रहे हैं। खुशी मिलेगी और आप लोग भी दुआ दीजिए कि हम लोग फर्स्ट प्राइज लेके आए।
फर्स्ट प्राइज लेकर ही आए।
नाम चंद्रमणि उरांव है और मैं यहाँ छोटे छोटे टोले से आते हैं, बहुत सारी लड़कियाँ हैं सो इधर उधर से आते हैं और हम लोग खेती बाड़ी में काम करते हैं, कॉलेज भी जाते हैं, काम तो सभी करते हैं, लेकिन यहाँ पे आने का टाइम एक जो होता है चार बजे का। फिर हम लोग का जो प्रैक्टिस होता है उसमें हम लोग सबसे छोटा है हम और सबसे ऊपर में चढ़ते हैं, मतलब मेरा ऊपर में एक दीदी है, प्रतिमा नाम है वो दीदी का, वो चढ़ती है। फिर टाइम एक होता है मटका फोड़ने का, उसमें उससे पहले हम लोग फोड़ देते हैं।
नमस्कार, मैं हूँ प्रतिमा यादव, गांव रेगे, पोस्ट करगे, थाना मांडर, जिला रांची से। हम लोग dahi handi का प्रतियोगिता का ये प्रैक्टिस करने करते हैं रोज। इक्कीस तारीख से चालू हुआ है। पिछले दो साल से मटका फोड़ के ये प्राइज भी मिला है हम लोग को। और सोच रहे हैं कि अब रांची भी जाएंगे।
मांडर की इन लड़कियों का उत्साह आक्रामक है और दृढ़ संकल्प अडिग है, लेकिन क्या उनका जुनून रांची शहर के प्रतिद्वंदियों पर विजय पाने के लिए पर्याप्त होगा?
छोटे टोला मोहल्ला से सभी लड़कियां लोग हैं जो पढ़ने भी जाती है, कोई कॉलेज भी करती है। ये दो साल से dahi handi का भाग लेती आई है और कुछ में सफल भी हुई है। अभी तो ये लोग का तीसरा साल चल रहा है, आगे ये लोग और आगे बढ़ेगा, इसे हम लोग सबको साथ मिल के चल रहे हैं।
अब चलते हैं रांची शहर की ओर, जहां एक अलग तरह की तैयारी जोरों पर है। यहां शहर की लड़कियां dahi handi चैंपियन के रूप में अपना खिताब बचाने के लिए कमर कस रही हैं। रांची की इन लड़कियों के पास अत्याधुनिक सुविधाएं, कठोर प्रशिक्षण और प्रतिस्पर्धात्मक भावना है जो बेजोड़ है। वे सिर्फ एथलीट नहीं हैं, वे आधुनिक युग की वॉरियर हैं। उनका शहरी आकर्षण उनकी एथलीट प्रतिभा के साथ सहज रूप से मेल खाता है, लेकिन क्या वे teamwork और परंपरा की अंतिम परीक्षा में गांव की लड़कियों से बेहतर प्रदर्शन कर पाएंगे? मुकाबला जोशपूर्ण होने वाला है, लेकिन जीत किसकी होगी? गांव की गोरियां जो परंपरा में निहित हैं या शहर की छोरियां जो आधुनिक एथलेटिक वाद से प्रेरित हैं? इसके लिए आपको मुकाबले का इंतजार करना होगा।